हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एसएससी बी में। तो जैसा कि आप सभी को पता है, एमटीएस की भर्ती निकलने वाली थी, तो यहाँ पे एसएससी ने रात 11 बजे एमटीएस का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आपको पता है 2021 में पहली बार एमटीएस में हवलदार को भी जोड़ा गया। ये जो एमटीएस है, एमटीएस होती है पे लेवल वन, ठीक है, यानी कि अगर हम बात करें सेवंथ पे कमीशन की, तो इसमें जो पे लेवल वन है अठारह हजार रुपए का, तो वहां पे आपको इसकी नियुक्ति मिलती है। अब ये आता है ग्रुप सी में, ओके, ग्रुप सी के अंतर्गत ये आता है। और अब हम जानेंगे कि क्या-क्या इसमें वैकेंसीज हैं और क्या-क्या इसमें मांगा गया है। तो देख लीजिए आप 18 यानी कि आज से लेकर 17 फरवरी तक इसका ऑनलाइन फॉर्म जमा करा सकते हो। लास्ट डेट इसकी क्या है, 17 है। लेकिन आपने अगर पार्ट वन भरा है और अपना सभी चीजें भरा है और यहाँ पे फ्री जो आपके यहाँ पे फी पेमेंट है उसको नहीं किया है, तो आप 19 तक भी उसको फी को दे सकते हो। अगर ऑफलाइन जमा करना है तो ऑफलाइन भी आपका 19 है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आपने बैंक के थ्रू चालान जमा कराना है एसएससी का तो 20 तारीख तक एक दिन और एक्स्ट्रा दिया है। और आप अगर एप्लीकेशन फॉर्म को करेक्शन करना चाहते हो और आपको लगता है कि मैंने कुछ गलत कर दिया है, तो तेईस और 24 तारीख से आप इसको स्टार्ट कर सकते हो। एक एप्लीकेशन विंडो खुल जाएगी, एक स्मॉल अमाउंट ऑफ मनी देकर आप लोगों ने यहाँ पे अपना करेक्शन कर सकते हो। ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम कब होगा इसका, तो अप्रैल 2023 में इसका एग्जाम होना है। कितनी वैकेंसीज आई हैं तो देखिए, एक आई है टेन एट एट जीरो यानी कि दस हजार आठ सौ अस्सी, जो कि है एमटीएस की multitasking staff, multitasking staff की वैकेंसी है दस हजार आठ सौ अस्सी। हवलदार, ठीक है, CBIC central board of indirect taxes and custom, और ये हुआ सेंट्रल बोर्ड ऑफ नारकोटिक्स, इसमें है पांच सौ पांच सौ उनतीस। अब ये जो वैकेंसीज है हवलदार की, ये अभी तक क्या है पर्टिकुलरली सारे के सारे चीजें टेंटेटिव है, ये भी आगे बढ़ और घट दोनों सकती हैं। क्या एज लिमिट रहनी चाहिए आपकी, तो यहाँ पे देखिए 18 से 25 वर्ष है, मैक्सिमम पोस्ट के लिए 18 से 25 है। और अगर आप हवलदार का भरते हो सीबीएन में, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स में, तो यहाँ पे आपकी एज 18 से 25 होनी चाहिए। लेकिन कुछ ऐसी पोस्ट हैं जहां पे जो एज है वो 18 से 27 के बीच में है, जैसे कि आप देख रहे हो havildar in CBI central board of indirect taxes and custom के लिए यहाँ पे कुछ ऐसी पोस्ट हैं, यहाँ पे फ्यू पोस्ट लिखा हुआ है ना, तो आपने पर्टिकुलरली यहाँ पे फोकस किस पे करना है, 18 से 25 वाले में फोकस करना है। और जिनको लगता है कि हाँ हमारा इसमें हो सकता है, तो वो लोग उन पोस्ट को देख के भरो जिसमें 18 से 27 एज मांगी गई है। चलिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको पता है टेंथ पास इसमें होना चाहिए। यहाँ पे क्या बोल रहा है ये कि आपका जो 17 फरवरी 2023 है, इससे पहले जो हमारी जो यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन है ये आपने पास करा होना चाहिए। कितनी फीस लगेगी, तो यहाँ पे हंड्रेड रुपीज आपकी फीस है इस फॉर्म को भरने की, जो कि आपको एसएससी को देनी है।
चलिए अब सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पे आप देख लीजिए, एसएससी क्या करता था इससे पहले। यहाँ पे आपको पता है क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके का पेपर हुआ करता था। 25-25 मार्क्स का पेपर, 25-25 जो यहाँ पे क्वेश्चंस थे वही यहाँ पे इसके मार्क्स थे, यानी कि 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स, और टाइम देता था यहाँ पे 90 मिनट। अब यहाँ पे इन्होंने इस चीज को अलग कर दिया है। यहाँ पे अब आपके दो सेशन होंगे। पहले सेशन में आपका न्यूमेरिक एबिलिटी, मैथमेटिक एबिलिटी, ठीक है, यहाँ पे आप दूसरा देखोगे रीजनिंग। दूसरे सेक्शन में आएगा आपका जीए और इंग्लिश। ये जो जीए और इंग्लिश है ना, अभी सेशन टू में आपको बताऊंगा मैं ये क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए पहले ये होता था, अब यहाँ पे क्या होने लगा है, न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिकल एबिलिटी। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं, मार्क्स हैं यहाँ पे आपके कितने हैं, देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे आप कितने का हो चुका है, तीन मार्क्स का हो चुका है। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो एक क्वेश्चन यहाँ पे कितने का हो चुका है, अब तीन मार्क्स का हो चुका है। तो यहाँ पे आपके पचास क्वेश्चन है और ये डेढ़ सौ मार्क्स का है, तो यानी कि आपका अब डेढ़ सौ मार्क्स का एक पेपर होगा और यहाँ पे एक सौ बीस मार्क्स का पहला पेपर होगा। पहले पेपर में भी आपको 45 मिनट मिलेंगे, दूसरे पेपर में भी आपको 45 मिनट मिलेंगे। तो तो लगभग आप देख रहे हो कि 90 मिनट टाइम जो पहले मिलता था वो अभी भी मिल रहा है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि क्या ये जो दो सेशन है किसके आधार पर मेरिट लगनी है, क्या होना है। तो यहाँ पे एसएससी के द्वारा यहाँ पे इन्होंने बता दिया है कि सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है सेशन वन में। सेशन टू में आपको यहाँ पे एक मार्क्स का एक मार्क्स कटेगा अगर आपने गलत दिया है तो। देखिए तो यहाँ की पहले जो यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती थी पॉइंट ट्वेंटी फाइव, यानी कि अभी कितनी हो जाएगी, चार गलत करोगे तो एक मार्क्स कटेंगे। अब यहाँ पे क्या हो चुका है, पॉइंट थ्री थ्री हो चुका है। पॉइंट थ्री थ्री का मतलब क्योंकि आप देख रहे हो एक question is equal to three marks, ठीक है, और आपका यहाँ पे एक मार्क्स कटेगा तो यहाँ पे आपकी वैल्यू कितनी होगी, वन बाय थ्री हो गई। तो अब आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो भी यहाँ पे ज्यादा हो चुकी है as compare to last time. क्योंकि मैं आपको बता दूं अब यहाँ पे दो सेशन है, दूसरा जो सेशन है आपका ये डेढ़ सौ नंबर का है और जो पहला सेशन है एक सौ बीस नंबर का है। अब यहाँ पे आप इस चीज को ध्यान देना कि नेगेटिव मार्किंग आपके फर्स्ट पेपर में नहीं होने वाली है, no negative marking in session one. और सेशन सेकंड में आपका जो मैं आपको बताया है, जो आपका ये जीए और इंग्लिश का होना है, इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग होनी है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, सबसे बड़ा बदलाव क्या हुआ है, तो यहाँ पे आपको पता है जो एमटीएस है और जो हवलदार की पोस्ट है, इसमें आपकी स्टेट वाइज और जिस भी यूटी में आप लोग रहते हो वहां पे आपके जो कट ऑफ है उसके हिसाब से लगनी है। किसके हिसाब से, इन सेशन टू। अब मैं आपको आगे बताऊंगा कि जो वैकेंसीज है एमटीएस की, ये दो ग्रुप की है, अठारह से पच्चीस और अठारह से सत्ताईस के बीच में। तो यहाँ पे जो एसएससी है वो फिक्स करेगा एज ग्रुप को, कैटेगरी वाइज को, और उसके हिसाब से यहाँ पे कट ऑफ निकालेगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की।
अब यहाँ पे जो पोस्ट है एमटीएस की, चाहे वो हवलदार ही क्यों ना हो, ठीक है, क्या हवलदार में बस क्या होता है, फिजिकल होता है। तो यहाँ पे जो कैंडिडेट सेलेक्ट होगा, शॉर्टलिस्ट होगा, पेपर, यहाँ जो पेपर वन है ना, जो कैंडिडेट सेलेक्ट होगा, आपके यहाँ पे दो सेशन है, सेशन वन और सेशन टू। तो जो कैंडिडेट सेलेक्ट होगा, जो मेरिट आएगी वो आएगी उसके परफॉर्मेंस सेकंड सेशन के आधार पर, जो उसका सीबी आपको बताया था मैंने, पहले पेपर में आपका रीजनिंग और क्या है न्यूमेरिकल एबिलिटी है, दूसरे पेपर में आपका जीए और इंग्लिश है। तो ये जो जीए और इंग्लिश था दूसरे पेपर में, जो कि डेढ़ सौ मार्क्स का था, उसके आधार पर यहाँ पे आपका क्या लगने वाला है, एक तरीके से मेरिट लगने वाली है, उसके हिसाब से आपको शॉर्टलिस्टेड करा जाएगा। तो ये जो मेरिट है, आप ध्यान रखना कि आपको अपनी परफॉर्मेंस सेशन टू पे देनी है, सेशन वन पे नहीं देनी है। तो ये जो हवलदार की पोस्ट है, तो यहाँ पे जो कैंडिडेट सेलेक्ट होगा वो रेशियो में कैसे होगा, वन रेशियो फाइव, क्योंकि इसमें क्या होता है, फिजिकल भी होता है, पीईटी या फिर पीएसटी, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। इस फिजिकल एफिशिएंसी में आपसे साइकिलिंग या फिर आपसे रनिंग करवाई जा सकती है, और ये पीएसटी में आपका क्या होगा, आपके चेस्ट और आपकी हाइट का मेजरमेंट होता है। तो यहाँ पे आप ध्यान देना कि चाहे वो पोस्ट की हवलदार हो, चाहे वो एमटीएस में कोई भी पोस्ट हो, उन सभी का सिलेक्शन किस पे होगा, सेशन टू के आधार पर होगा। यानी कि जो आपकी मेरिट जाएगी वो सेशन टू यानी कि डेढ़ सौ नंबर के आधार पर जाएगी। आपका जो नेगेटिव मार्किंग है वन बाई थ्री है, पॉइंट थर्टी थ्री है। तो ये बात आप लोगों ने ध्यान देनी है। और क्या है यहाँ पे आप देख सकते हो जो कट ऑफ लगनी है वो सेशन टू के आधार पर लगनी है, जो कि मैं आप लोग को यहाँ पे बता चुका हूँ पहले भी कि यहाँ पे आपने सिर्फ अब फोकस करना है किसको, आपने फोकस करना है यहाँ पे सेशन टू को। और यहाँ पे आप देख लेना कि मिनिमम मार्क्स एसएससी के द्वारा यहाँ पे डिसाइडेड किए गए हैं कि आपको इतने मार्क्स तो लाने पड़ेंगे, आपको इसे क्वालिफाई तो करना पड़ेगा। अगर आप ये पेपर पास होते हो तभी आपका ये चेक होगा। ऐसा नहीं होता कि इस पेपर में आपके दस मार्क्स है, इस पेपर में आपके आ, आपके आपने डेढ़ सौ में से आप एक सौ बीस ले आए। अगर आप इसमें फेल हो तो ये भी चेक नहीं होगा, चाहे आप इसमें पास ही क्यों ना हो। लेकिन अगर आपने ये पास कर लिया तभी जाकर आपका दूसरा पेपर यहाँ पे चेक होना है। ये एसएससी ने अपने जो नोटिफिकेशन है उसमें क्लियरली लिखा है कि आप अगर ये पेपर निकालते हो तभी जाकर ये पेपर आपका चेक होगा, अदरवाइज आप इस पेपर में कुछ भी ले आइए, अगर आप इसमें फेल हैं तो ये चेक नहीं होने वाला है, ये सिर्फ क्वालिफाई इन नेचर रहने वाला है। तो गाइज हमारी कंप्लीट वीडियो कैसे इसको हम लोगों ने स्ट्रेटेजी बनानी है, कैसे हम लोगों ने इसमें सिलेक्शन लेना है, लास्ट टाइम की कट ऑफ कितनी रही, ये सब मैं आप लोगों को आगे हमारी जो कंप्लीट वीडियो आएंगी उसमें बताने वाला हूं। तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। Thank you all.